हमारी मेन कैरेक्टर लिंडा को उसका हस्बैंड जबरदस्ती कर एडल्ट फिल्म करने के लिए मजबूर करता है। इसके बाद उसकी पूरी लाइफ को वही कंट्रोल कर रहा था। क्या अब इससे वो बच पाएगी या हम आज के हमारी movie लवलेस, जो 2013 की एक Hollywood ट्रू स्टोरी पर बेस्ड movie है, इसमें हम देखेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक और comment जरूर कर दीजिएगा। अब बिना किसी देरी के एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। movie स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन कैरेक्टर लिंडा को देखते हैं, जो एडल्ट फिल्म इंडस्ट्री में अब काम कर रही थी। उसकी movie बहुत ही ज़्यादा हिट हो चुकी थी, पर अब भी वो बहुत ही ज़्यादा दुखी है। अब इसके बाद यहाँ पर वो कैसे पहुंची, इसका फ्लैशबैक हमें दिखाया जाता है। एक दिन लिंडा की मदर घर पर नहीं थी, तो स्विमिंग पूल के पास लिंडा और उसकी फ्रेंड पैट्सी ये दोनों हैंग आउट कर रहे थे। पैट्सी अपने इनरवेयर निकाल लेती है तो लिंडा को पसंद नहीं आता। एक साल पहले उसके साथ एक हादसा हुआ था, उसके बाद वो बहुत ही ज़्यादा डर कर रहती है। उसका एक बॉयफ्रेंड था जिसके साथ भी बात आगे बढ़ाने में वो डर रही थी। थोड़ी देर में लिंडा की मदर काम से ज़रा जल्दी घर पर आ गई। लिंडा को इस तरीके से देखकर उसे बहुत डांटती है। थोड़ी देर में लिंडा और उसकी फ्रेंड स्केटिंग करने के लिए गए हुए थे। एक बैंड बहुत ही अच्छे से प्ले कर रहा था। पैट्सी वहां के एम्प्लॉय से कहती है कि इनमें कुछ तो मिसिंग लग रहा है, इनके पास नाचने वाली लड़कियां नहीं है। पैट्सी बहुत ही फॉरवर्ड थी तो जाकर स्टेज पर नाचने लग गई। लिंडा ने भी थोड़ी देर में उसे ज्वाइन किया। यहाँ पर हमारा और एक मेन कैरेक्टर मौजूद था जिसका नाम था चक। चक की नज़र लिंडा पर पड़ी और उसे वो बहुत ही अच्छी लगती है। चक उनसे कहता है कि तुम दोनों प्रोफेशनली भी डांस कर सकते हो, इसके बहुत ही ज़्यादा पैसे मिलते हैं। लिंडा कहती है कि क्या ये सचमुच में पॉसिबल भी है। लिंडा पूछती है कि मुझे देखने के लिए कौन पैसे देगा। चक कहता है कि तुम्हें देखने के लिए मैं बहुत सारे पैसे दे सकता हूँ। इसके बाद चक उनका फ्रेंड बन गया था। एक रात से चक और लिंडा की एक डेट ही थी। मूवीज वगैरह इन सब चीज़ों को लेकर वो बात करते हैं और एक दूसरे की कंपनी उन्हें बहुत ही अच्छी लगी थी। लिंडा को लगता था कि वो बहुत ही बोरिंग है, पर चक कहता है तुम बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो। इसके बाद उसे घर छोड़ने के लिए आ गया। उसने नोटिस किया था कि लिंडा बहुत ही चुप रह रही थी। उसे पूछता है कि ऐसा क्या हुआ। लिंडा ने कहा कि गलती से मैं एक साल पहले प्रेग्नेंट हो गई थी, मेरी मदर ने मेरे बेबी को अडॉप्शन के लिए डाल दिया। चक के साथ कोई भी रिलेशनशिप स्टार्ट करने से पहले उसके साथ ऑनेस्ट रहना चाहती थी। चक कहता है कि मुझे इससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता, मैं तुम्हारे पेरेंट्स से मिलना चाहता हूँ। जिस तरीके से चक है तो लिंडा को लगता है कि उसके पेरेंट्स को चक पसंद नहीं आएगा। चक कहता है मैं 100% गारंटी देता हूँ कि मैं उसे पसंद आऊँगा, अगर नहीं आया तो तुम एक रात मेरे घर पर बिताओगी और आया तो वही हम करेंगे। लिंडा इस पर बहुत हंसी है। पेरेंट्स टीवी देख रहे थे तो किचन में ही दोनों इंटीमेट हो जाते हैं। इसके बाद चक लिंडा को movie देखने के लिए लेकर जाने वाला था, पर उसे अपने घर वो लेकर आता है। ये दोनों इंटीमेट हो रहे थे तो लिंडा ने कहा कि मेरी बॉडी पर स्कार है, उसे वो थोड़ा सा भी अच्छा नहीं लगता। चक कहता है कि तुम जैसी हो वैसी बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल हो। रात में घर आने के लिए लिंडा को ज़रा लेट हो गया तो उसकी मदर उसे बहुत मार दिया। गुस्से में उसने घर छोड़ दिया और चक के साथ वो रहने लग गई थी। एक दिन चक के यहाँ पर पार्टी चल रही थी। पार्टी में लिंडा की फ्रेंड पैट्सी भी आई हुई थी।
वो चक के पास जाती है तो चक ने एडल्ट फिल्म लगाई हुई थी। पैट्सी से पूछता है क्या तुम्हें यह सब पसंद है? पैट्सी को इतना अच्छा नहीं लगता था। चक पैट्सी के पास जाने लग गया और उसे किस करने लग गया। पैट्सी उसे दूर फेंक कर लिंडा के पास आ जाती है। उसने कहा कि वहां पर मत जाओ। लिंडा ने इस तरीके की Movie फर्स्ट टाइम देखी थी। चक से कहती है कि अच्छी लड़कियां ये सब नहीं करती। चक ने कहा कि तुम्हें यह सब करना नहीं आता क्योंकि तुम्हारी प्रैक्टिस हुई नहीं है, मैं तुम्हें टीच कर सकता हूँ। इन मूवीज में जो भी दिखाया जाता था यह सब करना लिंडा को अच्छा नहीं लगता था, पर फिर भी चक के कहने पर उसे खुश करने के लिए कर लेती है। एक दूसरे के साथ बहुत ही खुश थे तो इन्होंने शादी कर ली। और इसके बाद कुछ तो करना ही पड़ेगा। नेक्स्ट सीन में चक लिंडा को एक प्रोडक्शन कंपनी में लेकर गया था। एडल्ट फिल्म की कास्टिंग के लिए लिंडा को ऑडिशन देने के लिए कहता है। फिल्म के डायरेक्टर ने लिंडा को बाहर भेज दिया और चक से कहते हैं कि ये लड़की नहीं चलेगी, आजकल लोगों को सब कुछ आर्टिफिशियल देखने की आदत पड़ गई है, लिंडा को तो डायलॉग बोलना भी नहीं आता। चक कहता है कि मैं तुम्हें डेमो दिखाता हूँ। लिंडा और वो जब इंटीमेट होते थे तो एक बार उसने इसे रिकॉर्ड किया था। ये टेप देखने के बाद ये दोनों सरप्राइज हो जाते हैं। लिंडा को कास्ट करने के लिए वो रेडी हो गए। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि शूटिंग की स्टार्टिंग हो चुकी थी। यहाँ पर इनका इन्वेस्टर आया जिसका नाम था एंथोनी। एंथोनी लिंडा से कहता है कि मैंने तुम्हारा काम देखा है, तुम एक बहुत ही बड़ी स्टार बनोगी। मेकअप करते वक्त लिंडा के फेस पर जरा फ्रिकल्स थे, इसे छुपाने की कोशिश की जाती है। चक इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा हो गया। कहता है लिंडा के बारे में वही चीज बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल है, उसके फ्रिकल्स। सीन के पहले लिंडा जरा नर्वस थी तो Movie का हीरो हैरी उसके पास आता है। उसने कहा कि सब कुछ एकदम अच्छा होगा, जब हम दोनों सीन में होंगे तो स्लोली स्लोली बाकी की सब चीजें फेड हो जाएगी। Movie के पहले कुछ सीन शूट होते हैं। अगले दिन लिंडा का हीरो के साथ इंटीमेट होने का सीन था। इनके स्पॉन्सर एंथोनी ने कहा कि अगर लिंडा के पास और लिंडा की चिल्लाने की आवाजें आ रही थी, सबको लगता है कि वो एंजॉय कर रहे हैं। इसके बाद Movie के पोस्टर के लिए लिंडा का शूट स्टार्ट हुआ। वो जरा अनकंफर्टेबल थी तो फोटोग्राफर लैरी कहता है कि जिस तरीके से Movie में तुम्हारे कैरेक्टर की डेवलपमेंट हुई है उसी तरीके से तुम फील करो। लिंडा का बहुत ही अच्छे से फोटोशूट हुआ और अपनी फोटोज उसे बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है। इन सब से वो बहुत ही खुश थी। Movie अब थिएटर्स में जा चुकी थी और सक्सेस उसे मिलना स्टार्ट हो गया था। चक एंथनी से कहता है हमें बहुत ही कम पैसे मिले और आप लोग बहुत कमाओगे। एंथोनी बहुत ही स्ट्रिक्ट था, कहता है मैंने पूरी Movie स्पॉन्सर की थी, इससे पैसा तो मैं कमाने वाला हूँ। Movie बहुत ही बड़ी हिट हो जाती है और लिंडा के इंटरव्यूज वगैरह स्टार्ट होने लग गए। लिंडा का अब सपना था कि उसे एक्चुअल Movie. एक दिन इनके प्राइवेट स्क्रीनिंग की पार्टी थी जहां पर लिंडा ह्यू हेफनर से मिली। ये प्लेबॉय मैगजीन का एडिटर था। लिंडा उसे देखकर बहुत ही एक्साइटेड हो जाती है। आज पूरा प्रीमियर एक दूसरे के साथ ही थे।
ह्यू लिंडा से कहता है कि तुम एक्चुअल में Movie स्टार बन सकती हो, वो इसके लिए उसे हेल्प कर सकता है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि बहुत सारे साल गुजर चुके हैं, ये सब काम वो नहीं करती और अब वो एक बुक लिख रही थी। बुक लिखने से पहले उसके पब्लिशर ने उसे वो सच बोल रही या झूठ इसकी टेस्ट लेने के लिए कही। अब तक जो भी सिचुएशन हमें बताई जा रही थी इसके पैरेलल में एक्चुअल में लिंडा के साथ क्या हुआ था ये अब हमें पता चलेगा। लिंडा के साथ चक ने जब शादी की थी तो उसे हर एक चीज करने के लिए फोर्स करता था। एक दिन तो वो हर्ट भी हो गई थी, तो इस बात से उसे बहुत ही बुरा लगा था। चक उसे कहता है कि तुम मेरी वाइफ हो, मैं तुम्हें सिर्फ पैशन दिखा रहा था, मैं तुमसे बहुत ही प्यार करता हूँ। लिंडा ने भी इन सब बातों को समझ लिया। जब इन्हें फाइनेंशियल प्रॉब्लम आए तो चक लिंडा को रेडी कर कर एक क्लब में लेकर गया। एक डॉक्टर से वो बात करने लग गए थे। उस डॉक्टर को लिंडा बहुत ही पसंद आई थी, तो चक ने लिंडा को उसके साथ इंटीमेट होने के लिए जबरदस्ती की। वो लिंडा से ही प्रोस्टिट्यूशन करवाने लग गया था। अगर वो ये सब नहीं करती तो चक उसे बहुत ही ज्यादा हर्ट कर देता। इन सब से तंग होकर होगी, मैंने तुम्हारे लिए पार्ट लाने के लिए बहुत ही ज्यादा मेहनत की है। चक ने उसे गन लगाकर धमकाया हुआ था। इसके बाद हम लिंडा को Movie सेट पर रोता हुआ देख सकते हैं। सब कुछ उसके साथ जबरदस्ती किया जा रहा था। हमने प्रीवियसली देखा था कि लिंडा ने चक को एंथोनी के पास आकर बैठने के लिए मना कर दिया था। उस रात चक लिंडा को बहुत मारता है। एक दिन लिंडा अपने फ्रेंड पैट्सी से मिलने के लिए गई हुई थी, तो चक भी उसके साथ ही आया। पैट्सी उसे कहती कि मैं तुम्हारे लिए बहुत ही वरीड हूँ। लिंडा कहती कि ये सब Movie में कर रही हो क्या, इसी वजह से? पैट्सी ने कहा कि वो नहीं है, चक बहुत ही वियर्ड है, क्या वो तुम्हें सब कुछ करने के लिए जबरदस्ती कर रहा है? बाहर आकर चक ये सब बातें सुन रहा था तो लिंडा डर कर कहती है कि मैं बहुत ही लकी हूँ कि चक मेरा हस्बैंड है। एक दिन पार्टी में चक एंथोनी के साथ पैसों को लेकर बात कर रहा था। एंथोनी ने कहा कि मैंने ऑलरेडी लिंडा से बात की हुई है, अगली Movie में मैं उसे डबल पैसे देने वाला हूँ। लिंडा ने चक को इसके बारे में बताया नहीं था तो उससे बहुत मारता है। चक ने इनके Movie के स्पॉन्सर से पैसे लेकर अपने लिए घर वगैरह भी बाय कर लिया था। एक आदमी उसके कांटेक्ट में आया था जिसके साथ मिलकर वो टॉयज वगैरह सेल कर कर बहुत सारे पैसे कमाने वाला था। जबरदस्ती लिंडा की एक फेक बायोग्राफी लिखना भी वो स्टार्ट करते हैं। एंथोनी चक के पास आकर उसके पैसे फिर से वापस मांगता है। चक ने कहा कि थोड़े दिनों में मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा, पर एंथोनी कहता है कि लिंडा को सिर्फ और एक Movie करने के लिए मना लो, पैसों के बारे में तुम्हें वरी करने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी। लिंडा की Movie का जब प्रीमियर हुआ था तो ह्यू हेफनर भी सिर्फ उसे एक होटल रूम में गया और वहां पर उसका सौदा किया। वहां बहुत सारे लोग थे। लिंडा को उसने गन लगाकर धमकाया। सब मिलकर लिंडा को जबरदस्ती करते हैं। एक तरीके से उसे मना करने के लिए उसे सजा दे रहा था। ये जब घर पहुंचे तो लिंडा वहां से भागने की कोशिश करती है, पर चक ने उसे रोक लिया। नीचे गिरकर वो हर्ट हो गई थी। वहां से पुलिस की गाड़ी भी गुजर रही थी। वो पूछते हैं कि क्या तुम लोग ठीक हो? पुलिस ऑफिसर ने लिंडा को पहचान लिया। चक कहता है कि मैं इसका हस्बैंड हूँ, हम अब घर ही जा रहे हैं। लिंडा डरकर कुछ भी कह नहीं पाती। पुलिस ऑफिसर ही लिंडा को ऑटोग्राफ ले लेता है। सुबह होने पर चक जब सोया हुआ था तब लिंडा वहां से भाग गई। डायरेक्टली एंथोनी के पास आए।
एंथोनी कहता है तुम्हें सिर्फ और एक movie करनी है, उसके बाद तुम इंडिपेंडेंट जी सकोगी। लिंडा ने उसकी सारी सिचुएशन उसे समझा दी। वो कहती कि अब मैं और एक movie नहीं कर सकती। एंथोनी डिसाइड करता है कि उसे सपोर्ट करेगा। उसने उसे रूम एंथोनी का था। एंथोनी ने ऑलरेडी रूम को शिफ्ट कर दिया था। वो कहता है कि तुम अब कभी भी लिंडा के पास नहीं जाओगे। उसने उसे बहुत मारा और इसके बाद 6 साल गुजर गए थे। लिंडा अब एक्चुअल में अपनी बायोग्राफी लिख रही थी। उसका हमें घर दिखाया जाता है जिसमें उसका हस्बैंड और एक छोटा सा बेटा था। उसे पब्लिशर से कॉल आया था और उसकी स्टोरी अप्रूव हो गई थी। लिंडा के हस्बैंड ने कहा, क्या तुम सचमुच में यह सब करना चाहती हो? लिंडा कहती कि मेरी स्टोरी के बारे में सबको पता चलना चाहिए। लिंडा की बुक फेमस हो गई और उसकी टीवी पर इंटरव्यू आती है। लिंडा से पूछा जाता है कि जब यह सब चल रहा था तब उसने क्यों आवाज़ नहीं उठाई थी। लिंडा कहती कि सोसाइटी में हमें बताया जाता है जैसा हमारा पति कहे वैसा ही हमें सब कुछ करना पड़ेगा। ये इंटरव्यू लिंडा की मदर सुन रही थी। ये बात मदर ने उसे कही थी, तो इस वजह से उसे बहुत ही ज़्यादा गिल्टी महसूस होता है। लिंडा ने कहा कि मेरे साथ जो भी हुआ उस वक्त मैं बहुत ही छोटी थी, वो एक चीज़ मेरी पूरी लाइफ डिफाइन नहीं कर सकती। यही मैसेज अपने बुक से वो देना चाहती थी। इतने साल लिंडा के पेरेंट्स ने उससे बात नहीं की थी। उस इंटरव्यू के बाद वो लिंडा को घर पर बुला लेते हैं। एक दूसरे को गले लगा कर ये सब बहुत रोए। फिर से एक फैमिली वो बन चुके थे। इसी एक मोमेंट पर ये movie एंड हो जाती है। लिंडा के movie ने $600 मिलियन कमाए थे, जिसमें से उसे सिर्फ $1250 मिले। उसकी बुक बहुत फेमस हुई थी। चक को बाद में हार्ट अटैक आकर उसकी डेथ हो गई थी। ये movie हमें बता कर जाती है कभी कभी हमें लगता है कि हमारे हाथ में कुछ चीज़ें नहीं है, सब कुछ हमारे साथ बुरा हो रहा है, पर फिर भी वो टाइम निकल जाता है। इसके बाद हमारी लाइफ में हम एक पॉजिटिव चेंज ला सकते हैं। कभी भी पर्सनल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए देर नहीं होती है। इसी के साथ आज का वीडियो हम खत्म करते हैं। अगर आपको एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक और comment ज़रूर कर दीजिएगा। मैं बहुत सारे मूवीज़ लेकर आता रहता हूँ, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन दबाना मत भूलिएगा। हम फिर से मिलेंगे।